तो चलिए स्टूडेंट, फाइनली आज हमारे पास जो है आठ फरवरी के जो भी क्वेश्चन पेपर हुए हैं तो स्टूडेंट के माध्यम से जो व्हाट्सएप पे हमें क्वेश्चन प्राप्त हुए हैं उसके सोल्यूशन हम करेंगे। और ये ऑल इंडिया बेस पे है, हर स्टेट में जो नॉलेज के क्वेश्चन है वो डिफरेंट रहते हैं, एक एक ज़िले के अनुसार ये क्वेश्चन रहते हैं, ऑल इंडिया बेस पे सेम नहीं रहते हैं, ठीक है। तो आज हम जो क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं उसका सोल्यूशन हम करेंगे। साथ ही कल का अगर आपने सोल्यूशन नहीं देखा है तो वो भी देख लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है वो क्वेश्चन आपका सात तारीख से लेकर चौदह तारीख के बीच में किसी भी दिन वो रिपीट हो सकते हैं, ठीक है। तो उन क्वेश्चन को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें और रिपीट होंगे ज़रूर, क्योंकि नॉलेज के पास जो क्वेश्चन का सेट है वो करीबन बारह से सोलह क्वेश्चन का सेट है हर एक मॉड्यूल का। जैसे कि एम वन का है तो बारह से सोलह क्वेश्चन हैं जो कि आगे पीछे वो हर डेट में रिपीट होने वाले हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से वो क्वेश्चंस आपको तैयार करने हैं। तो देखिए एम टू एम थ्री का कल, कल का जो सोल्यूशन है वो हमने आपको डाल दिया है पूरा complete. M one, M two, M three, M four का भी सोल्यूशन यहाँ पे देखिए डाल दिया है, तो इसको ज़रूर देख लीजिएगा। और कंप्लीट देखिए वीडियोस की क्लासेस भी अवेलेबल हैं, आप होम बटन पे चले जाइएगा और यहाँ पे M one, M two, M three और एम फोर की प्लेलिस्ट अवेलेबल है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको कोई भी कोर्स परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं है। कंप्लीट सोल्यूशन जिसमें अगर आप इसको देख लेंगे तो हम गारंटी लेते हैं एक सौ दस परसेंट आपका पेपर निकल जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज का जो सोल्यूशन है कुछ इस प्रकार से है। और ये आठ फरवरी को जो भी क्वेश्चन आए हैं M one, M two, M three में उसका सोल्यूशन करेंगे। और बाकी अगर क्वेश्चन अदर स्टेट से हमारे पास बाद में भी आते हैं तो हम आपको बाद में भी इसका सोल्यूशन एक और वीडियो के माध्यम से देंगे। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। क्वेश्चन जो है बहुत ही हल्के यानी कि नॉर्मल टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो दिक्कत आपको नहीं आएगी। और इसके बाद भी अगर आपको कोर्स परचेज़ करना है तो यहाँ पे अभी लेटेस्ट पीडीएफ यहाँ पे अपलोड कर दी गई हैं। पाइथन की वाइवा की जो क्वेश्चन थे पीडीएफ थी वो सारी यहाँ पे देखिए अपलोड कर दी गई है। साथ ही पाइथन के जो नए क्वेश्चन अभी मैंने आपको प्रोवाइड कराए हैं चैनल पे, वो सारे क्वेश्चन के यहाँ पे सॉल्यूशन और आउटपुट के साथ अपलोड कर दिए गए हैं, ठीक है। और इसी प्रकार से जो आपका आईओटी में जो अभी एक लेटेस्ट पीडीएफ बनाई गई है एम फोर आर फाइव की, वो भी देखिए यहाँ पे जो बेसिक क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं वो सब यहाँ पे अपलोड कर दिए गए हैं। तो लगभग आपको पूरा कंप्लीट सोल्यूशन हम प्रोवाइड करा रहे हैं। तो व्हाट्सएप पे मैसेज करके आप कोर्स की जानकारी या फिर आपके पास अगर कोई क्वेश्चंस हैं जो पूछे जा रहे हैं आपके प्रैक्टिकल एग्जाम में, तो आप अपने क्वेश्चन इस पर मैसेज कर सकते हैं, इसका सोल्यूशन हम आपको नेक्स्ट डे प्रोवाइड करा देंगे। तो पहला क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा गया, एक टेबल आपको बना के दी गई है, ठीक है, जिसमें कि एम्प्लॉयमेंट का डेटाबेस है, जिसमें कि एक लाइन में नेम है, डिपार्टमेंट है, डिसिग्नाइजेशन है, सैलरी है और एड्रेस है, मोबाइल नंबर है, ठीक है। और ये एक सैंपल के तरीके मैंने तैयार किया है आपके लिए। और क्वेश्चन ये नंबर तो वहाँ कुछ और डेटा हो सकता है, ठीक है, लेकिन ये टेबल आया था तो टेबल में ये सारे ऑप्शन थे। तो बच्चे जिस प्रकार से भेजते हैं उसको हम पूरा बनाते हैं आपके लिए। और यहाँ पे जो जो इसमें सेटिंग्स करनी थी वो यहाँ पे देखिए नीचे दी गई हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना था मर्ज और सेंटर में करना है जो भी एम्प्लॉयमेंट की टेबल है उसको।
उसके बाद मेक दी कॉलम, उसको आपको बोल्ड करना है। उसके बाद करना है यहाँ पे count the total number of employees department wise आपको बताना है कितने टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय हैं जो कि डिपार्टमेंट वाइज है, यानी कि बेसिकली सॉर्टिंग का यहाँ पे यूज़ करना है, ठीक है। उसके बाद list the name of the employee जिसकी सैलरी ग्रेटर देन फिफ्टी थाउजेंड हो। काउंट करना है टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय जिसकी सैलरी ग्रेटर देन सिक्सटी थाउजेंड हो। उसके बाद लास्ट में जो है सॉर्ट करना है डिपार्टमेंट वाइज असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। तो कैसे इसको देखिए डेमोस्ट्रेट करना है आपको, सॉफ्टवेयर वहाँ पे आपको दिया जा रहा है। तो इसको करने के लिए हमको लिब्रे ऑफिस कल्क की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो हम ओपन करते हैं सी ए एल सी कल्क, ठीक है। ऑलरेडी हमारे पास सीट बनी हुई है, लेकिन थोड़ा सा डेमो मैं आपको दिखाऊंगा, बाकी उसके बाद आप फिर इसको जो है ईज़िली टाइप कर लीजिएगा, क्योंकि इजी है इसको टाइप करना, बनाना बहुत कोई कठिन नहीं है, तो ईज़िली आप इसको बना पाएंगे, ठीक है। तो चलिए मैं कुछ दो चार लाइनें आपको ऐड करके बता देता हूँ कैसे इसको जो क्रिएट किया जाता है। तो सबसे पहले हमारे पास नेम है और ऊपर वाला कॉलम हमको यहाँ पे यानी कि ब्लैंक छोड़ना है, क्योंकि हमको वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट डेटाबेस की हेडिंग डालनी है, ठीक है। तो कैप्स लॉक ऑन कर लीजिए और यहाँ पर लिखना स्टार्ट कर दीजिए। मान लीजिए यहाँ पे आ गया हमारे पास, सॉरी यहाँ पे आ गया हमारे पास नेम, ठीक है। दूसरे बारे में है डिपार्टमेंट, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है designation, D I D E S I G N A T I O N, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास, इसमें आप देख सकते हैं सैलरी, नेक्स्ट वाले में है एड्रेस, और उसके बाद आपको क्रिएट करना है मोबाइल नंबर। इस प्रकार से आपको देखिए क्रिएट करना था, ठीक है। तो इतना जब आप कर देंगे और यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये पूरा फिल हो जाएगा, ठीक है। जो उसके साइज़ का है उसके साइज़ अनुसार हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये जो एरिया आपका बच गया इसको आपको करना था सेलेक्ट, और यहाँ पे देखिए ऑप्शन होता है मर्ज एंड सेंटर का, इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे माउस को रखेंगे और लिखेंगे E M P L O Y double E database, ठीक है। ये आपको करना था। इतना देखिए आपको जो है इसमें क्रिएट करना था। डेटाबेस की स्पेलिंग गलत है तो बी ए एस सी कर लीजिए। उसके बाद देखिए इसमें क्या करना है, सबसे पहले हमने इसको सेंटर में कर लिया एम्प्लॉयमेंट डेटाबेस की हेडिंग को। उसके बाद मेक दी हेडिंग जितनी इसमें दी गई उन सभी को बोल्ड कर लेना है, ठीक है। तो इसको भी हम कर लेंगे सेलेक्ट और कर देंगे बोल्ड, और ये जितनी भी हेडिंग्स हैं इसको भी सेलेक्ट करेंगे और कर देंगे बोल्ड और कर देंगे सेंटर में, ठीक है। ये हमने कर लिया। उसके बाद देखिए इसमें क्या करने को बोला जा रहा है, बोल्ड कर लिया, सेंटर में कर लिया। उसके बाद उसके बाद फिर इसमें आपको डेटा को फिल करना है, ठीक है। तो डेटा को आप यहाँ से लिखना स्टार्ट कर दीजिए, जो भी इसमें नाम दिए गए जैसे कि राजेश, इस प्रकार से। तो इसको करने में काफ़ी टाइम लगेगा, ठीक है। तो इसको हम क्या करते हैं, जो बनी बनाई हमारे पास टेबल है हम उसी को यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, जिससे कि जो है हमारा समय बचेगा। तो एम्प्लॉयमेंट की टेबल हमने यहाँ पे क्रिएट कर ली है, तो ये देखिए इस प्रकार से आपको दिखाई देगी, ठीक है। तो देखिए कुछ इस प्रकार से आपके पास टेबल क्रिएट होकर आ जाएगी। अब इसमें जो जो बनाने के बाद आप जैसे कि इस प्रकार से लिख लेंगे, इसको भी आप सेंटर में कर सकते हैं, सेलेक्ट करके यहाँ से सेंटर में अगर करना चाहें, और पूरे को अगर टेबल करना चाहते हैं तो सेलेक्ट करके यहाँ पे जाके ऑल बॉर्डर का ऑप्शन होता है, देखिए ये सारे बॉर्डर ही होते हैं, आप इसमें बॉर्डर भी लगा सकते हैं अगर कहा जाए तो, अगर ना कहा जाए तो नहीं करना है, अपने मन से इसमें डिजाइनिंग नहीं देनी, नहीं तो फिर नंबर कट जाएंगे आपके, जितना बोला जाए उतना करना है, ठीक है। अब इसमें देखिए जो है सेटिंग्स करनी है, जैसे कि count the total number of employee department wise. तो उससे पहले करने से पहले आपको जो इसमें करना है वो क्या करना है, इसमें हमको लगाना है फ़िल्टर। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से पूरा इसको सेलेक्ट कर लेंगे और डेटा पे जाएंगे और ये देखिए कंट्रोल शिफ्ट ऑल इसकी शॉर्टकट की होती है, इस पर सेलेक्ट कर देंगे तो ये हट जाएगा और यहीं से कंट्रोल शिफ्ट और एल दबा देंगे तो देखिए इसमें फ़िल्टर लग जाएगा। सबसे पहले हमको फ़िल्टर लगा देना है क्योंकि हमको जो है फ़िल्टर पे ही इसमें काम करना है, ठीक है। तो हमको करना है count the total number of employee department wise. तो कोई डिपार्टमेंट जैसे मान लीजिए इसमें गए तो जैसे कि हमको सी ई ऑल पे हटा देंगे सबसे पहले, और आपसे बोला जाएगा मान लीजिए सी ई या सी एस के डिपार्टमेंट के कितने लोग हैं, तो हम सी एस पे क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे। तो सी एस के देखिए जितने भी डिपार्टमेंट के लोग हैं उनकी लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। तो एक तरीका ये हो गया आपका। तो उसी प्रकार से दूसरे का निकालना है सी ई का, तो देखिए दो यहाँ पे सी ई के आ जाएंगे, ठीक है। I T का बोला जाए तो I T का निकाल के दिखा दीजिए और इसको सबमिट कर दीजिए, ठीक है। डिपार्टमेंट वाइज अलग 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 आप निकाल सकते हैं। उसके बाद जो है आपका पूछा गया है इसमें, हाँ, list the name of the employee whose salary greater than five thousand. तो फाइव थाउजेंड से ज़्यादा जिनकी सैलरी है उसका जो आपको है इसमें लिस्ट दिखाना है। तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले डिपार्टमेंट पे जाके इसको कर देंगे ऑल पे क्लिक, ठीक है। और सैलरी पे करना है हमको फाइव थाउजेंड से ज़्यादा। तो अगर हम खाली फाइव थाउजेंड पे क्लिक करेंगे तो देखिए खाली ये आ जाएगा हमारे पास, फाइव थाउजेंड की ही शो होगी। तो इसमें हमको क्या देनी है, कंडीशन देनी है। तो कंडीशन कैसे लगाएंगे, यहाँ पे जाएंगे फिल्टर बाय कंडीशन। तो इसमें अब आपको करना है जो जिनकी सैलरी ग्रेटर देन फाइव थाउजेंड है उनकी लिस्ट आपको यहाँ पे जो है वो प्रिंट करानी है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे बोर्ड नहीं रहेगा। तो सैलरी पे आपको जाना है और इस सभी को पहले ऑफ कर देना है और फिल्टर बाय कंडीशन पे जाना है, स्टैंडर्ड फिल्टर, और यहाँ पे हमको लगाना है ग्रेटर देन, ठीक है। तो ग्रेटर देन कितनी है, फाइव थाउजेंड से ज़्यादा की चाहिए। तो देखिए फाइव थाउजेंड से ज़्यादा वाले जितने भी हैं, या अगर हमको फाइव थाउजेंड को भी प्रिंट कराना है तो फिर सबको सेलेक्ट करें, यहाँ से बाय कंडीशन पे जाएं और ग्रेटर देन इक्वल टू कर दें, ठीक है। ये वाली कंडीशन लगा देंगे तो फाइव थाउजेंड में प्रिंट हो जाएगा और जो और कंडीशन होंगी वो भी प्रिंट हो जाएंगे। देखिए फाइव थाउजेंड के ऊपर जितने भी वैल्यूज़ हैं वो यहाँ प्रिंट हो जाएंगे। बेसिकली इसमें जो पूछा गया वो फाइव थाउजेंड पूछा गया, तो वो आपको तो ये क्या बताना है, list the number of employee. तो कितने एम्प्लॉय आपके जिनकी फाइव थाउजेंड है, चार एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास इसमें list the total number of employee who salary greater than four thousand, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय कितने हैं, इसको कैलकुलेट करके। और उसके बाद जो है टोटल करना है हमको सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। तो सेम कंडीशन है, इसको क्लियर फिल्टर करके इसको हटा दीजिए यहाँ से और यहाँ पे जाइए और हमको करनी है greater than equal to sixty thousand, ठीक है। तो सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर है एट्टी थाउजेंड, ये तीन आपके नाम आ जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए इसको यूज़ किया जाता है और इसको इस इसी प्रकार से इसको बनाना भी था। उसके बाद लास्ट में जो था इसमें sort the data department wise और असेंडिंग ऑर्डर में करना है इसको, ठीक है। तो डिपार्टमेंट वाइज पे गए और हम कर दिया असेंडिंग ऑर्डर में, तो देखिए डेटा आपका असेंडिंग ऑर्डर में आ जाएगा, ठीक है। तो इस इतना ही करके आपको जो है प्रोग्राम को जो भी है अपना सेव कर देना था। सेव करने के बाद अपना एग्जाम आगे क्वेश्चन थे तो उसको आगे बढ़ना था और फिर नहीं तो एंड एग्जाम पे क्लिक कर देना था। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर पहला जो इसमें पूछा गया था, काफ़ी इजी था, सिंपल से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Create a presentation consisting of five slide on NIELIT Delhi in Libre Office Impress पे आपको करना है, ठीक है। तो चलिए लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस को पहले ओपन ही कर लेते हैं हम लोग। Libre Office Impress I M P R E double S, Libre Office Impress को हमने ओपन कर लिया। उसके बाद जो जो इसमें बोला जा रहा है पहले आपको वो वहाँ पे करना होता है, ठीक है। तो देखिए आपसे बोला जा रहा है select the presentation option in Libre Office. सबसे पहले हमको क्या करना है, लिब्रे ऑफिस का प्रेजेंटेशन हमको ओपन करना है, ठीक है। और ये फाइव स्लाइड बनेंगी जिसमें जो भी स्लाइड्स होंगी उसमें आपका जो टाइटल होगा वो नाइलेट दिल्ली आपको लिखना है। तो ये हो गया। और यहीं पे आपको प्रेजेंटेशन में आपको जाना है, यहाँ पे देखिए प्रेजेंटेशन का ऑप्शन है, ठीक है। तो यहीं से आपको प्रेजेंटेशन सेलेक्ट करना है। तो कोई सा भी ले सकते हैं आप इसमें, लेकिन इसमें क्वेश्चन पढ़ लीजिए पहले। क्वेश्चन में देखिए क्या बोला, select the blue border as the presentation in background. तो ब्लू बॉर्डर का हमको लेना, तो देखिए ब्लू बॉर्डर का आप ले सकते हैं, इसमें बहुत सारे हैं ब्लू बॉर्डर के, तो कोई सा भी ले लीजिए। मान लीजिए हमने यही वाला ले लिया और ओपन कर दिया, ये हमारा आ गया ब्लू बॉर्डर पे आ गया, देखिए, ठीक है। और भी अगर इसमें बॉर्डर लगाना है तो आप ऑप्शन है उसमें आप लगा सकते हैं, यहाँ से लेके फिल कर सकते हैं कलर वगैरह जो इसमें बोले गए हैं, ठीक है। लेकिन अभी जो है हमको फ़िलहाल इसमें ब्लू बॉर्डर पे बोला गया था तो हमने ब्लू बॉर्डर पे ले लिया। और कितने इसमें स्लाइड लगेंगी वो भी देख लीजिए, फाइव स्लाइड लगेंगी, ठीक है। तो ये ये वाली स्लाइड को आप कर लीजिए न्यू या डुप्लीकेट कर लीजिए, चाहे न्यू कर लीजिए, ठीक है। फोर और ये फाइव स्लाइड हमारी बन गई। और पहली वाली जो टाइटल रहेगा नाइलेट दिल्ली इसमें लिखा जाएगा N I E L I T, ठीक है, ये हो गया। और इसका जो बॉर्डर है ब्लू कलर से तो है ही ऑलरेडी आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। या कस्टम कलर पे जाके यहाँ से आप इसमें जो है डार्क ब्लू लगा सकते हैं, ठीक है। और ये फिल करने के लिए कलर है, तो इसमें अगर फिल करना चाहते तो फिल भी कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका, ठीक है, स्लाइड में। उसके बाद है, हाँ, प्रेजेंटेशन ऑप्शन लिब्रे ऑफिस हो गया, सेलेक्ट दी बॉर्डर हमने लगा दिया, create your presentation as title जो है इसमें लिब्रे ऑफिस आपको लिखना है, ठीक है। तो प्रेजेंटेशन में जो टाइटल्स रहेंगे हमारे यहाँ पे, इसमें हमको लिखना है L I B R E O double F I C, इसको कर लेते हैं कॉपी और सभी में जाके कर देंगे पेस्ट। बीच में आप कुछ भी लिख सकते हैं या ना भी लिखें तो कोई इशू नहीं है बहुत बड़ा। और उसके बाद जो इसमें करना है क्रिएट, और तो नहीं है, हाँ इतना ही है, क्रिएट अ ब्लैंक स्लाइड, एक आपको न्यू स्लाइड लेनी है जिसमें कि इमेज हमको फ्रॉम गैलरी से ऐड करना है। तो पाँच तो हो गए हमारे, ठीक है, या इसी में ले सकते हैं या इसी में ही ऐड कर सकते हैं इमेज, या फिर एक अलग से भी ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसी में देखिए इंसर्ट इमेज का ऑप्शन है, या फिर यहाँ पे जाएंगे इंसर्ट मीडिया और देखिए गैलरी का ऑप्शन है, ठीक है। तो इसमें गैलरी बनी बनाई होती है, इसमें आपको इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो कोई सा भी आप इमेज ले लीजिए, ऑफिस से संबंधित है तो यहाँ पे ऑफिस से संबंधित अगर आपको कोई चीज़ दिखाई देती है तो वो आप इसमें लगा सकते हैं। जैसे कि ऑफिस के लिए मैं देख लेता हूँ, हाँ ऑफिस से संबंधित इसमें कंप्यूटर को ही लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ऑफिस में तो आपके कंप्यूटर वगैरह यूज़ होते ही हैं, ठीक है। तो इसमें से हम एक इमेज ले लेते हैं कंप्यूटर का, ठीक है। मान लीजिए हमने ये वाला इमेज उठा लिया और यहाँ पे पेस्ट कर लिया, ठीक है। तो ये इमेज हमारा आ गया, ये हमको इसमें लगाना है, ठीक है। इसको कर लेंगे हम कॉपी और सभी में जाके इसको पेस्ट कर लेंगे, सभी इसमें पेस्ट कर लेंगे, ठीक है। इजी था क्वेश्चन था आपका, इस प्रकार से आपको बनाना था। अगर इसी में बोला जाता आपसे स्लाइड स्लो बनाने के लिए तो इसमें स्लाइड स्लो बना लेते आप जाके, ठीक है। यहाँ पे जाके इसलिए आपको चला के वहाँ पे दिखा देना, ठीक है। सिंपल सा है। अभी इसमें हमने कुछ ऐड नहीं किया क्योंकि इसमें कुछ ऐड करने के लिए बोला नहीं गया, सिंपल सा ही बोला गया। तो बाकी अगर आप ऐड भी कर देंगे तो कोई इशू नहीं, नंबर उसमें कटेंगे नहीं आपके। तो इतना ही है create a first slide LibreOffice, और इसको सेव कर देना था नॉलेज डेली के ऑप्शन से। तो इतना ही आपको देखिए इसमें स्लाइड जो है क्रिएट करनी थी और एक इमेज लगाना था। समझ में आ गया? तो ईजी है इसमें आपको आराम, बस इतना ही आपको करना है। जो जो कंडीशन बोली जाती है वही आपको इसमें करनी है, एक्स्ट्रा अपने मन से नहीं करना है, नहीं तो फिर वो नंबर कटेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। तो ये हो गया आपका लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम। देखिए यहाँ पे एक, एक हेडिंग दी गई, पैराग्राफ दिया गया है, तो इस पैराग्राफ को हम पहले कॉपी भी कर लेंगे क्योंकि ये इसमें ही कुछ ना कुछ सेटिंग्स करनी होंगी, ठीक है। तो इसको हमने सेलेक्ट कर लिया यहाँ से। अब देखिए यहाँ पे क्या क्या बोला जा रहा है वो करना है। तो उसके लिए सबसे पहले हमको ओपन करना है लिब्रे ऑफिस राइटर। ओपन कर लेते हैं। राइटर को ओपन करके हम इसमें लिख देते हैं वही वाला कोड हमने लिख दिया, चलिए यहाँ पे, ठीक है। ये हमने इसको सही से वहाँ से देखिए कॉपी करने पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए आप इसको अपने हिसाब से सेट कर लीजिए ऊपर नीचे करके, जिससे कि ये सब एक ही लाइन में आ जाए, क्योंकि फॉर्मेट ये सही नहीं है, ठीक है। अब ये देखिए फॉर्मेट ठीक आया, ठीक है। तो ये है कुछ एक फॉर्मेट आपका मान लीजिए दिया गया है। इसमें बोल्ड लगा हुआ है, बोल्ड को हटा दीजिए, नॉर्मल कर दीजिए। उसके बाद अब देखिए इसमें करना क्या है। इसमें अब क्या क्या सेटिंग्स हैं। रिप्लेस विंडोज़ वर्ड को विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में हमको कन्वर्ट करना है। तो जहाँ जहाँ विंडोज़ लिखा हुआ है उसमें हमको ऐड कर देना है विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम। देखिए विंडोज़ बहुत जगह लिखा होगा, तो करते हैं कंट्रोल एच दबाते हैं, ठीक है। और यहाँ लिखते हैं विंडोज़, स्पेस कर कम कर लेते हैं और यहाँ पे लिखते हैं ओ एस, ठीक है। और रिप्लेस ऑल पे क्लिक कर देते हैं। तो जहाँ जहाँ पे ये था आपका देखिए विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। थोड़ा जूम कर लेते हैं इससे आपको दिखाई दे। तो देखिए सब जगह विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। यहाँ पर डबल हो गया तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, इसको हटा दीजिए आप, क्योंकि एक जगह वैसे ही लिखा था पहले ही से। एक सेटिंग हो गई। मेक दी फर्स्ट लाइन जो है उसको बोल्ड कर देना है आपको। ये जो पहली लाइन दी गई इसको हमको कर देना है बोल्ड। चलिए बोल्ड हो गई। उसके बाद मेक दी सेकेंड लाइन जो है उसको इटैलिक करना है, तो ये हमारी सेकेंड लाइन हो गई। इन 19 सेट यहाँ से यहाँ तक है, जो भी सेटिंग लाइन सेकेंड लाइन है आपकी उसको हमको करना है इटैलिक। ये इटैलिक हो गई। चलिए उसके बाद underline in the third line में करना है, तो तीसरी लाइन में गए और इसको कर देना है हमको अंडरलाइन, तो यहाँ से हमने इसको अंडरलाइन कर दिया, ठीक है। उसके बाद अलाइनमेंट करना है फोर्थ लाइन इनटू सेंटर में, तो ये फोर्थ लाइन है इसको अलाइन कर देना है सेंटर में। चलिए सेंटर में आ गया, ठीक है। बेसिकली सारी ही आ जाएंगी वो उसमें सेंटर में, तो आपको थोड़ा सा स्पेस करके जो है इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब ये देखिए सेंटर में आ गई। उसके बाद है make the font colour first line में जो आपको इसमें जो है रेड कलर का फॉन्ट दे देना है, तो ये गए फॉन्ट कलर और ये रेड दे दिया, ठीक है, इजी है। उसके बाद change the font style fifth line में जो आपकी है ये फिफ्थ लाइन है, इसमें हमको फॉन्ट दे देना है एरियल बोला गया है, ठीक है। तो एरियल को ढूंढ लेते हैं, एरियल ऊपर सबसे आपको मिल जाएगा, या ए टाइप करेंगे तो भी आ जाएगा, ठीक है। ये एरियल लगा दिया हमने, इसमें थोड़ा सा बड़ा हो रहा है साइज तो इसको 11 पे कर लीजिए। जो साइज बोला जाए वो तो अभी आपको करना ही पड़ेगा इसमें।
ये हो गया आपका चेंज दी सेकंड लाइन में 18 पॉइंट करना है। ये जो सेकंड लाइन दी गई है इसमें जो हमारा है 18 पॉइंट करना है। चलिए 18 हो गया। ये अगर इसको नीचे कर लीजिए कोई दिक्कत नहीं है, इतना आपका चल जाएगा सेटिंग, ठीक है। उसके बाद है insert time date start and document, और कुछ तो करना नहीं है। हाँ, तो इंसर्ट एंड टाइम डेट इसमें ओपन करनी है। तो टाइम डेट के लिए कहीं पे भी आप इसको ओपन करा सकते हैं, यहीं पे मान लीजिए है, और इंसर्ट पे गए और देखिए यहाँ पे ऑप्शन होगा आपका टाइम एंड डेट का, ये है फील्ड में देखिए, ठीक है, टाइम एंड डेट। तो पहले डेट पे क्लिक कर लेते हैं, देखिए डेट आ जाएगी यहाँ पे, ठीक है। और इंसर्ट पे गए, फाइंड पे गए और यहाँ पे कर लेते हैं टाइम, तो यहाँ पे आपका टाइम आ जाएगा इस प्रकार से, ठीक है। तो ये आपको करके इतना सेव कर देना था। तो ये है देखिए इजी सा इसमें जो प्रोसीजर आपको करना था। तो इसी के आपको जो ईज़िली आपको जो नंबर मिल जाएंगे वो मिल जाएंगे आराम से, जो है तीस नंबर आराम से आपको इसमें मिल जाएंगे। नालेट आपको दे देगा अगर इसी प्रकार से सेटिंग अगर आपने की होगी तो ईज़िली आपको नंबर मिल जाएंगे, कोई नंबर आपके नहीं कटेंगे। पैराग्राफ ऊपर नीचे हो जाता तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, जो जो कंडीशंस बोली गई जैसे कि रेड कलर, सेकेंड लाइन में आपका इटैलिक और इसमें आपका जो है अंडरलाइन, ठीक है, और ये जो सेंटर में बोला गया ये सेटिंग्स अगर उनको सामने वहाँ पे दिखेंगी तो वो समझ जाएंगे कि हाँ कुछ ना कोई इसमें चेंजमेंट किया गया है, तो बस उसी के हिसाब से नंबर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए आपका जो है ये पेपर हो गया M1 का। अब बात करते हैं M2 R5 के जो प्रैक्टिकल हुए हैं उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको देख लीजिए, ठीक है। Write H T M L five code with C S S. H T M L five यानी एच टी एम एल फाइव और एच टी एम एल लगभग सेम ही है। उसमें आपको एस सी एस एस के साथ एक फॉर्मिंग कोड लिखना है। इसमें देखिए क्या क्या करने को बोला गया आपसे, to create form and accept name, age, email address, आपको एक फॉर्म क्रिएट करना है और उसमें एक सबमिट बटन भी करना है डेटा को सेंड करने के लिए। और जो हेडिंग ऑफ द फॉर्म रहेगी, बैकग्राउंड कलर, आपका फॉन्ट, ये सारा चीज़ें इसमें आपको ऐड करनी है, क्योंकि सी एस एस दिया गया तो जाहिर सी बात इसमें ऐड करनी पड़ेगी। तो हमने एक एग्जाम्पल के तौर पे आपके लिए देखिए यहाँ पे एक यूज़र फॉर्म को क्रिएट किया है, ठीक है, और इसको हम ले चलेंगे अपने कोडिंग पे जहाँ हमारा एडिटर है और वहाँ पे आपको लिख के समझाएंगे, ठीक है। तो ये है हमारा एच टी एम एल का एडिटर जो हमने आपके लिए डिज़ाइन किया हुआ है। इस पर करेंगे इसको पेस्ट। तो जैसे देखिए पेस्ट करेंगे ये कुछ इस प्रकार से हाईलाइट हो जाएगा। थोड़ा सा और जूम अगर कर ले तो आपको शायद क्लियर दिखाई दे जाए। हाँ, अब और आपको अच्छा दिख रहा होगा, ठीक है। तो देखिए ये है कुछ कोड। अब इसमें यूज़र जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म था उसमें कुछ कलर डालना था तो हमने यहाँ पे पिंक कलर का यूज़ किया। आप यहाँ पे ब्लैक कलर है तो ब्लैक में आप इसमें ब्लू भी यूज़ कर सकते हैं, बी एल यू ई, ठीक है। ब्लू कर देंगे तो ब्लू हो जाएगा, ठीक है। या फिर कोई भी कलर दे सकते हैं। वैसे ब्लैक में तो आपका वाइट ही ज़्यादा सही रहता है, लेकिन आप इसमें कोई भी कलर दे सकते हैं, रेड दे दें, ठीक है, इस प्रकार से रेड। तो मान लीजिए ये है।
अब कैसे इसमें देखिए नेम, एज, ईमेल एड्रेस, एक सबमिट बटन आपको क्रिएट करनी थी जो कि यूज़र रजिस्ट्रेशन फॉर्म था। तो कैसे इसको क्रिएट करना, हमने लिखा सबसे पहले एच टी एम एल, ठीक है। उसके नीचे हमने यहाँ पे जो है इसके टाइटल में हमने दे दिया यूज़र रजिस्ट्रेशन फॉर्म। अब देखिए टाइटल में एक चीज़ मिसिंग है, इसका टाइटल का क्लोज टैग तो हमने लगाया है और नीचे यहाँ पे इसका ओपन टैग नहीं लगाया है, लगाना भूल गए होंगे तो ये और लगा लीजिए, ठीक है, इस प्रकार से। अब देखिए यहाँ पे जो ऊपर जो लिख के आएगा टाइटल वो आएगा यूज़र रजिस्ट्रेशन फॉर्म, इस प्रकार से शो होगा। अभी इसमें सेव नहीं है इसलिए यहाँ पे H T M L editor show हो रहा है, जब आप इसको सेव कर देंगे तो वहाँ पे ये शो होगा। तो टाइटल में हमने लिख दिया यूज़र रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ठीक है। उसके बाद हमारे पास है स्टाइल। अब इसमें देखिए इनलाइन सी एस एस का यूज़ किया गया, यानी कि एच टी एम एल के अंदर ही सी एस एस को भी हमने यूज़ किया है। तो हमने लिखा स्टाइल और इसमें हेडिंग हमने एच वन दे दी, जिसका कि बैकग्राउंड कलर हमने रेड दिया है, देख रहे हैं यहाँ पे आपको शो हो रही होगी, ठीक है। और फॉन्ट स्टाइल हमने दे दिया इसका इटैलिक और टेक्स्ट को अलाइन कर दिया हमने सेंटर में और स्टाइल को यहाँ पे कर दिया क्लोज। ये हो गया आपका सी एस एस का काम, क्योंकि देखिए क्वेश्चन में जो पूछा गया है, जो कहा गया है उसके अनुसार ही हमको बनाना है कि एच टी एम एल और सी एस एस को दोनों को यूज़ करना है एक ही में, ठीक है। तो एक ही में हम इसको क्लोज़ कर लेते हैं, तो एक ही में तो हम आपको करके दिखा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हमने देखिए हेडिंग को यहाँ पे क्लोज़ कर लिया, ठीक है। ये आपका जो हेडर सेक्शन है, यहाँ पे हेडर और ऐड कर लीजिए, ठीक है। हेडिंग को यहाँ पे ऐड कर लीजिए, यहाँ पे हेडर है, ठीक है। उसके बाद है बॉडी, यहाँ से हमने स्टार्ट करी बॉडी को। बॉडी में एच वन में हमने लिखा यूज़र रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ठीक है। ये आपका देखिए शो हो रहा है। उसके बाद हमने फॉर्म को स्टार्ट किया, यहाँ पे फॉर्म को स्टार्ट किया तो सबसे पहले हमने लिखा नेम, ये आया हमारा नेम, और इसमें लिखेंगे इनपुट टाइप जो कि हमारा रहेगा टेक्स्ट, और इसका हमने लेबल का नाम दे दिया, यानी कि एक आईडी क्रिएट कर दी एन नेम, ठीक है। और इसमें एक वेरिएबल क्रिएट कर दिया जो कि फॉर्म है किस नाम से, एज नाम से। और दो बार देखिए बी आर को यूज़ किया गया, जिससे कि दो बार यहाँ पे लाइन ब्रेक हुई। अगर एक बार करेंगे देखिए तो ये इस प्रकार से होगा, नीचे हो जाएगा, चपक जाएगा थोड़ा सा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे दो बार यूज़ किया गया जिससे कि और नीचे ये शो हो। उसके बाद देखिए इसमें क्या किया गया है, एज को सेम वही चीज़ कॉपी करेंगे, बस इसमें क्या कर देंगे, एज में कर देंगे नंबर, ठीक है, क्योंकि एज हमारी नंबर में आती है तो नंबर कर दिया। उसके बाद फ्रॉम एज, ठीक है, इसमें अभी दो बार हमने लाइन को ब्रेक कर दिया, नीचे आ जाएंगे। फिर हमने किया ईमेल आईडी, तो ईमेल आईडी हमारी एक इनपुट टाइप है जो कि नेम यानी कि करेक्टर इसमें भी आएंगे, तो हमने लिख दिया ईमेल, और इसको भी हमने एन नेम आईडी दे दी फ्रॉम ईमेल, ठीक है। और input type equal to submit value है इसमें सबमिट बटन, तो देखिए ये आ जाएगी सबमिट बटन यहाँ पे, ठीक है, इस प्रकार से।
और उसके बाद है यहाँ पे हमने किया फॉर्म को क्लोज़, ठीक है। ये आपका ये फॉर्म यहाँ से क्लोज़ हुआ, ये हमारा जो है बॉडी जो है हमारी बॉडी से क्लोज़ होगी, और ये एच टी एम एल जो है यहाँ से हमारा एच टी एम एल से क्लोज़ हो जाएगा, ठीक है। हेडिंग हमारी जो है यहाँ पे क्लोज़ है, ठीक है। स्टाइल हमारी जो है यहाँ क्लोज़ है। ये सारे क्लोज़ आपको पता होना चाहिए क्योंकि इसमें शो नहीं हो रहा है। अगर हम इसी कोड को कॉपी करके अगर हम ले चलते हैं अपने नोटपैड एडिटर में, तो यहाँ पे देखिए ईजिली आपका कोड जो शो होगा। अभी मैं दिखा देता हूँ किस प्रकार से। तो वहाँ पे जो एडिटर मिलेगा वहाँ पे आपको ये दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। ये है, हमने इसको सेलेक्ट किया और लैंग्वेज पे जाकर जब हम इसको एच टी एम एल कर देंगे तो ईजिली जैसे एच टी एम एल पे क्लिक करेंगे, देखिए एच टी एम एल का दिखाएगा कि ब्लॉक है कि नहीं, ठीक है। ये सारा ये ज़रूरी होता है जानना। और देखिए बॉडी है, फॉर्म और एच टी एम एल, ठीक है, लगभग सभी सही है। तो ये है आपको जो है इसमें क्रिएट करना था, इजी है, सिंपल सा, इसको नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन एच टी एम एल में आपका एम टू आर फाइव में जो पूछा गया है, create a simple login page in H T M L with C S S code. तो इसमें एक लॉगिन पेज हमको जो है क्रिएट करना है, ठीक है, विद इनलाइन सी एस एस का यूज़ करके। तो देखिए कैसे बनेगा ये, इजी है, सिंपल सा है, इसका भी कोड हमारे पास लिखा हुआ है। और ये तो हमने अपने जो नाइलेट का यूज़र पेज बनाया था उसी से ही हमने इसका जो कोड कॉपी कर लिया है, जिससे कि हम आपको बता पाएंगे। तो देखिए कुछ इस प्रकार से। अब इसमें जो सी एस एस है वो इसमें शो क्यों नहीं हो रही, क्योंकि सी एस एस का जो कोड है वो एक्सटर्नल है, ठीक है। तो आपको जो वहाँ पे स्क्रीन मिलेगी उसमें सी एस एस वाला भी ऑप्शन होगा, ठीक है। तो उसी से मैं दिखा देता हूँ। फिलहाल इसका जो कोड है हमारे पास सी एस एस का वो अवेलेबल है इसमें, ठीक है। मैं देख लेता हूँ, इसी में देखिए कोड आपका शो हो रहा होगा, स्टाइल डॉट सी एस एस। तो ये है इसकी फ़ाइल हमारे पास, ठीक है। तो ये है इसका कोड, और इसको भी अगर मान लीजिए हम कॉपी कर लेते हैं और इसको यहाँ से हटा के और इसी में अगर आप ऐड कर देंगे तो इसी में ये शो करने लगेगा, ऐसा कुछ नहीं है, इसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं अपने कोड को, ठीक है। बस यहाँ पे आपको जो है फिर वही जो जैसे कि अभी हमने पिछले कोड में आपको दिखाया था स्टाइल वगैरह जो है आपको यहाँ पे यूज़ करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर इस प्रकार से नहीं होता है, क्योंकि आप जब अगर बोला गया है तो आपको जो है सी एस एस वाला आपके में कॉलम होगा उसमें आपको इसमें इसको रखना है, ठीक है। तो जब आप उसमें रखेंगे तो ईज़िली ये आपका रन कर जाएगा, ठीक है। बाकी एक बार हम ट्राई कर लेते हैं।
तो क्या ये वर्क कर रहा है? तो देखिए वर्क नहीं करेगा ये, ठीक है, ऐसे वर्क नहीं करेगा, कोई इशू नहीं है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे ये रन करेगा। कोड हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है, और हम गए इंडेक्स पे, लॉगिन पेज हमको बेसिकली क्रिएट करना है, तो इसका अब आप कोड देख लीजिए पहले। तो ये है इसका कोड, ठीक है, लॉगिन का जो पेज बनेगा। फिर सीएसएस का जो है वो भी हम दिखा देते हैं, जो सीएसएस है वो इस प्रकार से आएगा, ठीक है, सीएसएस इसका इस प्रकार से आएगा और दोनों को अलग अलग सेव करके हमको अलग से इसमें मर्ज कराना पड़ेगा, ठीक है। तो कहाँ चला गया ये, तो देख लीजिए कैसे आएगा, पहले इसी को हम रन करके दिखा देते हैं आपको। तो कुछ इस प्रकार से ये देखिए यूज़र पेज आएगा, ठीक है, नाइलेट का यूज़र हमने लॉगिन बनाया, इसमें यूज़र नेम, पासवर्ड और लॉगिन पेज आपको यहाँ पे शो करेगा इस प्रकार से। तो कोड देख लीजिए, सबसे पहले हमने लिखा है इसमें एच टी एम एल, ठीक है, लैंग्वेज है इंग्लिश, ये अगर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, वरना ना भी देना चाहते हैं तो सिंपल सा आप इस प्रकार से एच टी एम एल भी लिख देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद हेडिंग स्टार्ट करी और इसमें हमने मेटा करेक्टर सेट, इसको भी ना लिखेंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं है। टाइटल में है वैलिडेट लॉगिन फॉर्म, ठीक है, इसका लिंक दिया जो आपका सी एस एस का, वो यहाँ पे लिंक रेफरल कर दिया style dot C S S, जो कि यहाँ पे अभी आपका शो होगा, ठीक है, ये देखिए। उसके बाद है इसमें हमने स्टार्ट करी बॉडी को, बॉडी के अंदर डिव कंटेनर को लिया, जिसमें कि एच वन है लेबल नाइलेट यूज़र लॉगिन, जो कि आपका ये शो हो रहा है, ठीक है। उसके बाद है इसमें फॉर्म हमने क्रिएट किया, login form action dot home page, यानी कि जब इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया फॉर्म ओपन होगा, ठीक है। तो इसको इसमें तो हमें ओपन करना नहीं कोई फॉर्म, तो इस लाइन को आप नहीं भी ऐड करेंगे फॉर्म को तो कोई दिक्कत नहीं है, सिंपल सा आप जो है इतना कर दीजिए यहाँ पे बस, ठीक है, इस प्रकार से। अब इसको रन करते हैं तो देखिए ओपन होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका फॉर्म हमने ओपन किया, div class font user name और इनपुट में ऑटो कंप्लीट ऑफ कर दिया इसको। अब देखिए ये वैलिडेशन फॉर्म है, इसलिए थोड़ी सी इसमें लैंग्वेज अलग होगी, बाकी आप सिंपल सा ही बना सकते हैं जैसे कि अभी हमने आपको बना कर दिखाया था। बाकी नोट कर लीजिए, इसमें देखिए please fill your email address, देखिए यहाँ पे शो हो रहा होगा, ठीक है। उसके बाद है इसमें हमारे पास कहाँ चला गया, हाँ ये ठीक है, पासवर्ड वाला कॉलम होगा, प्लीज़ इंटर your password. अगर आप नहीं डालेंगे तो ये मैसेज शो होगा उसमें, ठीक है, जब एरर होगी जब पासवर्ड में। और फिर यहाँ पे सबमिट बटन लगा दी, फॉर्म को क्लोज कर दिया डिव, और यहाँ पे स्क्रिप्ट कर दी जावा स्क्रिप्ट की। तो अगर हमको इसको वैलिडेट बनाना है तो जावा स्क्रिप्ट को ऐड करना है, वरना इसको ऐड नहीं करना है, ठीक है। बाकी आपका फॉर्म ओपन होगा लेकिन वो वर्क नहीं करेगा, लॉगिन वगैरह नहीं होगा। तो लॉगिन वाला करने के लिए जावा स्क्रिप्ट को यूज़ करना पड़ता है, तो जावा स्क्रिप्ट हमने इसमें यूज़ करना नहीं है, तो हमने सिंपल सा इसको इस प्रकार से क्रिएट कर दिया, ठीक है। अब इसकी जो है सी एस एस फाइल जब आप देंगे तो कुछ इस प्रकार से देना पड़ेगा, जब ये नहीं देंगे तो आपका जो कोड शो होगा कुछ इस प्रकार से शो होगा। देखिए मैं दिखा देता हूँ, अगर आप इसमें सी एस एस नहीं ऐड करेंगे तो ये कोड हम कॉपी करते हैं और अपने एडिटर पर ले चलते, देखिए कुछ इस प्रकार से ये शो होगा, ठीक है, समझ में आ गया।
अब इसमें जो हमको ऐड करना है सी एस एस। तो जब हम सी एस एस को ऐड कर देंगे, ये जो सी एस एस का कोड है इसमें कि हमने लिखा है सबसे पहले पैडिंग जीरो, मार्जिन जीरो, ठीक है, बॉडी के अंदर आ गए, यानी कि बॉडी में बैकग्राउंड लिखा, जो भी उसमें इमेज वगैरह लगा हुआ है, बैकग्राउंड में उसका जो साइज है, कवर अलाइनमेंट सेंटर कर दिया, justify centre, display flex, font family, sans serif, ठीक है। उसके बाद उसमें हम कंटेनर जो ऐड किए हैं, कंटेनर में पोजीशन रिलेटिव, मार्जिन हमारा हंड्रेड पिक्सल टॉप पे, विड्थ हमारा हो गया forty forty five, height auto, background जो भी कलर आप देना चाहते हैं जैसे कि इसमें हमने दिया है, और बॉर्डर का रेडियस फाइव पिक्सल, ठीक है। तो ये जो है पूरे डिज़ाइन का जो है किया गया है, इसीलिए ये सेंटर में शो हो रहा है, इसीलिए सी एस एस को यूज़ किया जाता है। उसके बाद हमारे देखिए लेबल्स हैं, लेबल में हमने पैडिंग वगैरह लगाई, फिर लॉगिन फॉर्म में, फिर लॉगिन फॉर्म के जो फॉन्ट हैं उसमें सेटिंग है, ठीक है। उसके बाद देखिए लॉगिन फॉर्म के इनपुट में, ठीक है, लॉगिन फॉन्ट नंबर टू, और ये सारी कोडिंग इसके अंदर दी गई है, देख सकते हैं। अगर आप इन यहाँ पे जाएंगे, देखिए यहाँ पे फॉन्ट वन, फॉन्ट टू, ये जितने भी हैं ये कंटेनर के अंदर जो काम हमारा सी एस एस कर रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए फॉर्म की लॉगिन बटन है, उसके अंदर सारी सेटिंग्स हैं ये। तो काफ़ी लंबा ये बनता है, तो एक एक लाइन को हम अगर लिखेंगे तो ये वीडियो एक घंटे की पूरी बनेगी। तो सिंपल सा समझ लीजिए कैसे डिज़ाइन होगा, तो इस प्रकार से आपका डिज़ाइन हो, कलर कोई भी आप दे सकते हैं। तो ये आपका यूज़र लॉगिन फॉर्म जो है क्रिएट करना था। और भी इसको सिंपल कर सकते हैं, तो नेक्स्ट वीडियोस में हम कभी आपको बता देंगे। काफ़ी ये आपको थोड़ा हो सकता है थोड़ा सा कठिन लगा हो, लेकिन और भी सिंपल ये बन सकता है, बहुत ही सिंपल बन सकता है। तो नेक्स्ट चलते हैं आगे। जावा स्क्रिप्ट प्रोग्राम टू प्रिंट हमारा करना है multiplication table of a number. तो जावा स्क्रिप्ट प्रोग्राम में मल्टीप्लिकेशन हमको प्रिंट करना है टेबल का। तो देखिए कैसे ये बनेगा। तो ये है इसका कोड हमने लेके लिखा हुआ है। टेबल हमको बेसिकली जो है इसमें प्रिंट करनी है। तो इजी है प्रोग्राम, कोई कठिन नहीं है। तो मैं देख लेता हूँ, शायद जावा स्क्रिप्ट प्रोग्राम टेबल का प्रोग्राम जो है शायद यही वाला है। इसको रन कर लेते हैं, अगर ये रन, हाँ तो ये देखिए सही है, JavaScript program to function table enter number. तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि टेबल, जैसे कि हमको मान लीजिए फाइव पे टेबल प्रिंट करनी है तो ये फाइव पे टेबल प्रिंट कर देगा, ठीक है। फोर की करनी है तो फोर की कर देगा इसी के नीचे, ठीक है। और बाकी रिफ्रेश करेंगे तो ये चला जाएगा। वन की टेबल प्रिंट करनी है तो वन कर देंगे इस प्रकार से, और फोर्टीन की करनी है तो फोर्टीन, जिसकी भी करेंगे फिफ्टी फाइव की जितनी भी करते जाएंगे वो नीचे आपके प्रिंट करता जाएगा, आपको रिफ्रेश करना पड़ेगा। जितनी बड़ी चाहे उतनी बड़ी टेबल प्रिंट करा सकते हैं, ठीक है। तो ये है जावा स्क्रिप्ट का डिस्प्ले प्रोग्राम। तो देखिए कैसे क्रिएट होगा, इसको भी समझ लीजिए। कंडीशन छोटी सी लगेगी। सबसे पहले हमने लिखा एच टी एम एल, हेडिंग पे आए, हेडिंग में हमने लिखा जावा स्क्रिप्ट का जो टेबल का नंबर है। उसके बाद है स्क्रिप्ट आई, जो कि हमारी जावा स्क्रिप्ट लिखी जाएगी यहाँ से।
और टाइप है जावास्क्रिप्ट का, function print table, variable create किया num, num equal to number document dot get element ID जो कि टी एक्स टी नंबर में वैल्यू में स्टोर हो रही है। फॉर वेरिएबल जो है आई इक्वल टू वन है और आई जो है लेस देन भी है, ग्रेटर देन भी है और इक्वल टू भी है टेन के, यानी कि जो भी वैल्यू है टेन तक तो जाएगी और टेन से छोटी भी प्रिंट होगी और प्लस उसका इंक्रीमेंट भी होगा, ठीक है। यानी कि जो भी टेबल प्रिंट होगी वो एक से लेकर दस तक प्रिंट होगी और दस भी प्रिंट होगी, इसलिए ये कंडीशन दी गई है। उसके बाद variable p tag document dot get element I D by p print, p tag dot inner H T M L में जो भी नंबर होगा उसमें आई में मल्टीप्लिकेशन होके ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो जो भी वैल्यू देंगे, जैसे दो है तो दो में दो इंटू तीन है तो दो तिहाई छः आपका चला जाएगा, ऐड होगा प्लस मल्टीप्लिकेशन होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से कुछ कंडीशन इसकी देनी है। तो ये स्क्रिप्ट हो गई हमारी। फिर हेडिंग को यहाँ पे देखिए हमने कर दिया क्लोज। फिर नीचे आते हैं, बॉडी है, बॉडी में हमने स्टाइल दिया टेक्स्ट अलाइन सेंटर में, तो ये जो हमारा है देखिए सेंटर में शो हो रहा है, ठीक है। उसके बाद एच वन हेडिंग दी थी जावा स्क्रिप्ट, तो ये इसको छोटा सा भी कर सकते हैं, जावा स्क्रिप्ट फंक्शन डिस्प्ले नहीं भी लिखना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हमने एक पैराग्राफ दिया जिसमें कि इनपुट टेक्स्ट है, आईडी नंबर टी है जो कि हमारी ये शो हो रही है, ठीक है। उसके बाद एक बटन दी जो कि प्रिंट करेगी टेबल को, तो ये हो गई प्रिंट टेबल की बटन यहाँ पे देखिए लगी हुई है, ठीक है। और यहाँ पे पैराग्राफ को क्लोज कर दिया और आईडी देखिए पी प्रिंट जो कि प्रिंट होके नीचे हमारे पास आ जाएगी बॉडी में, और एचटीएमएल को क्लोज कर दिया। तो ये है सिंपल सा इसका प्रोग्राम। अब इसको यहीं से रन करा लीजिए, तो रन जब कराएंगे तो इस प्रकार से आ जाएगा। फोर्टी फाइव की टेबल प्रिंट करनी है, इस प्रकार से प्रिंट हो जाएगी। समझ में आ गया, इजी सा प्रोग्राम है आपका। तो ये आपको जो है इसमें क्रिएट करना था। नेक्स्ट ये आपका इसमें भी आ जाएगा, ठीक है। अगर इसमें भी अगर आप प्रिंट करना चाहेंगे हमारे एडिटर पे तो ये इसमें देखिए रन हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे भी रन हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। नेक्स्ट ये हो गए इतने क्वेश्चन हमारे पास जो प्राप्त हुए हैं एम टू आर फाइव के जो पूछे गए थे। आगे चलते हैं M three R five. M three R five में देखिए पूछा गया है write a Python program to multiple all the item in the list, ठीक है। कोई एक लिस्ट आपको जो इसमें क्रिएट करनी थी और उसमें जितने भी आइटम थे उनको आपको मल्टीप्लिकेशन करना था। तो अच्छा क्वेश्चन है ये भी। देखिए यहाँ पे ये कंडीशन लगी हुई है, इसको कर लेते हैं कॉपी और अपने पाइथन के आईडी पे ले चलते हैं। अब देखिए ये प्रिंट नहीं होगी क्योंकि इसमें ब्लॉक कोड नहीं है, ठीक है। तो ब्लॉक कोड के लिए हमको जो चलना पड़ेगा, आपका जो 14 सितंबर का पेपर है इस पे से हम ओपन कर लेते हैं, इससे कि हमको कॉपी करने में आसानी हो जाएगी। हाँ, ये है आपका प्रोग्राम जो पूछा गया मल्टीपल वाला, इसको कर लेते हैं कॉपी और यहाँ पे करते हैं पेस्ट। अब ये देखिए रन हो जाएगा। तो देखिए इसमें बोला गया है प्रोग्राम में write a Python program to multiply, जो भी लिस्ट आप दे रहे हैं कोई भी वैल्यू आप दे सकते हैं उसका मल्टीप्लिकेशन हो जाना चाहिए, ठीक है। तो अभी इसको हम क्लोज कर लेते हैं। तो यहाँ पे गए, देखिए हमने लिखा एक एक वेरिएबल क्रिएट किया def multi multiply underscore list item, ठीक है। टोटल इक्वल टू कर दिया one for x in item, तो टोटल इक्वल टू मल्टीप्लिकेशन होगा यहाँ पे एक्स में, और रिटर्न कर देगा जो भी टोटल वैल्यू होगी, प्रिंट कर देगा मल्टीप्लिकेशन को, और ये आपस में जो वैल्यूज़ हैं इनको प्रिंट कर ए, मतलब मल्टीप्लिकेशन कर देगा। तो ये देखिए आपस में मल्टीप्लिकेशन करेगा, ये जो इसके अंदर आप लिस्ट दे रहे हैं इनको मल्टीप्लिकेशन करके आपको आउटपुट देगा। तो देखिए इसको ये मान लीजिए शॉर्ट छोटी वैल्यू देते हैं हम इसमें, जैसे मान लीजिए वन टू फोर देते हैं तो चार दूनी आठ, आठ एक कम आठ हो जाएगा, आठ वैल्यू आपकी आ जाएगी। देखिए एट प्रिंट हो गया यहाँ पे, ठीक है। इसी में अगर हम कोई और वैल्यू ऐड करते हैं, जैसे मान लीजिए थ्री कॉमा ऐड कर देते हैं तो देखिए थ्री भी मल्टीप्लिकेशन कर देगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपको जो है इसमें एक प्रोग्राम क्रिएट करना था, तो इजी है, छोटा सा प्रोग्राम है। इसी में एडिशन का बोला जा सकता है, ठीक है। तो जो एडिशन वाला बोला जाए तो उसी में आपका यहाँ पे आप मल्टीप्लिकेशन को लगा देंगे तो इसमें जो है प्रोग्राम ऐड हो जाएगा आपका, ठीक है। तो देखिए इसी में एडिशन का बन जाता है चार तीन सात दो नौ, ठीक है, चार तीन सात और दो नौ, ठीक है, ये बनना है टोटल। हाँ, तो ये कंडीशन नहीं बनेंगे, एडिशन का दो अलग बनेगा, ठीक है। यहाँ पे एडिशन ना करिए, मल्टीप्लिकेशन ही करिए। एडिशन की थोड़ी कंडीशन अलग है, अगर मान लीजिए पूछा जाएगा तो हम आपको बता देंगे। फिलहाल इसका जो कंडीशन है वो यही बनेगी। नेक्स्ट नेक्स्ट जो आपका पूछा गया है इसमें शायद हो सकता है एडिशन का पूछा गया, नहीं पूछा गया है। Write a Python program to get the largest number from the list. कोई लिस्ट है उसमें से लार्जेस्ट नंबर हमको बताना है, तो चलिए देख लेते हैं। लार्जेस्ट नंबर है इसमें, देखिए प्रोग्राम मैंने बनाया है आपके लिए, ये है, ठीक है। कोई लिस्ट है उसमें से लार्जेस्ट नंबर हमको जो है फाइंड करना है, तो इसको रन करा लेते हैं। तो ये लिस्ट है देखिए हमारे पास, इसमें से जो लार्जेस्ट नंबर है वो हमारे पास आ जाएगा। इसी लिस्ट में मान लीजिए कहीं पे माइनस लगा हुआ है, माइनस के एट है, तो अब इसमें लार्जेस्ट नंबर क्या है हमारे पास, देखिए टू सौ हो रहा है, ठीक है। तो जैसे कि हमने लिखा डेफ मैक्सिमम लिस्ट, अब ये आप कुछ भी दे सकते हैं, ये तो हमने क्रिएट किया है, इसकी जगह आप खाली मैक्स दे सकते हैं या कुछ भी वैल्यू दे सकते हैं। उसके बाद maximum equal to list zero कर दिया हमने, ठीक है। For a in list, if a जो है हमारा अगर बड़ा है मैक्सिमम से तो मैक्सिमम बराबर हो जाएगा हमारा ए हो जाएगा, और रिटर्न कर देगा मैक्सिमम वैल्यू को। Print maximum number of list, जो भी इसमें मैक्सिमम नंबर होगा वो हमारा प्रिंट हो जाएगा। माइनस हमारा मैक्सिमम नंबर नहीं होगा क्योंकि वो जीरो से नीचे वाली वैल्यू है, ठीक है। अगर यहाँ से आप माइनस हटा देंगे तो सिर्फ हमारा एट प्रिंट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इसी में वैल्यू को और, और आप ऐड भी कर सकते हैं इस प्रकार से, तो अब जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो प्रिंट हो जाएगी, ठीक है, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब देखो हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू है नाइन, ठीक है, तो इस प्रकार से काम करता है। इसी में मिनिमम वैल्यू बोली जाए तो आप मिनिमम देखिए शायद क्वेश्चन पूछा गया है मिनिमम वैल्यू का भी, हाँ ये देखिए लार्जेस्ट वैल्यू पूछा गया है और मिनिमम वैल्यू दोनों का ही पूछा गया है। तो ये तीनों क्वेश्चन एक ही पार्ट में थे, ठीक है, एक पार्ट में ए बी सी करके क्वेश्चन थे आपके ये पंद्रह पंद्रह नंबर में, ठीक है। तो इस प्रकार से ये पार्ट में थे क्वेश्चन। तो स्मॉलेस्ट नंबर अब प्रिंट करना है तो स्मॉलेस्ट नंबर का देखिए प्रोग्राम है यहाँ पे, ठीक है, तो इसको भी हम बता देते हैं, छोटे छोटे प्रोग्राम पूछे गए हैं। ये हो गया आपका स्मॉलेस्ट नंबर का। अब इसमें से स्मॉलेस्ट नंबर क्या है, देखिए माइनस का एट है स्मॉलेस्ट नंबर, क्यों? क्योंकि माइनस में ही वैल्यू जा रही है ना। अब यहाँ पे अगर हम माइनस हटा देंगे तो ये जीरो प्रिंट कर देगा, ठीक है, जो सबसे छोटी वैल्यू जीरो अगर हटा के अगर हम सिक्स कर देंगे तो ये वन को प्रिंट कर देगा, वन हमारी स्मॉलेस्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें भी सेम वही कंडीशन है, minimum list equal to zero, यानी कि इंडेक्स के अनुसार देखता है तो इंडेक्स जीरो वन इस प्रकार से देखेगा, और अगर वैल्यू माइनस में होगी तो फिर वो पीछे से तो नहीं देखेगा, लेकिन वो माइनस से ही स्टार्ट करेगा फिर वो, ठीक है। तो ये है, तो इस प्रकार से आपका मिनिमम का जो है प्रोग्राम बन जाएगा, नोट कर लीजिए इसको भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो पूछा गया है हमारे पास। हाँ एक और देखिए पूछा गया है, शायद और तो नहीं है, हाँ इतना ही है, दो क्वेश्चन और आए हैं हमारे पास। ये write a Python program to find those number which divisible by seven से डिवाइड हो जाए और फाइव से डिवाइड हो जाए, और जिस जिनकी रेंज दी गई है पंद्रह सौ से सत्ताईस सौ तक, ठीक है। तो इसमें बेसिकली हो क्या रहा है, ऐसे वो संख्याएं बतानी है जो सात से भी डिवाइड हो जाएं और पाँच से भी डिवाइड हो जाएं, ठीक है। तो वो कौन सी संख्याएं हैं, तो देखिए यहाँ पे एक प्रोग्राम हमने क्रिएट किया है, इसको हम कॉपी करते हैं यहाँ से और इस पर ले चलते हैं, ठीक है। तो हमने देखा देखिए लिस्ट है कोई for x in range, range हम हमारी कितनी है पंद्रह सौ से सत्ताईस सौ, ठीक है। If x को मॉडलू करेंगे तो जीरो के बराबर, यानी कि जब हम डिवीज़न करेंगे कोई वैल्यू को x से यानी सेवन से तो वो जीरो आनी चाहिए, और फाइव से डिवाइड करेंगे तो भी वो जीरो आनी चाहिए, ठीक है। अगर वो आती है तो ये कंडीशन हमारी प्रिंट हो जाएगी और वो कंडीशन मतलब वो हमारी लिस्ट जो है वो प्रिंट हो जाएगी। उसके बाद हमने कर दिया देखिए लिस्ट डॉट अपेंड, यानी कि वो स्ट्रिंग होके ऐड होके इसमें ज्वाइन हो जाएगी। तो देखिए कैसे रन करेंगे तो देखिए पंद्रह सौ पाँच, पंद्रह सौ चालीस, ये जितनी लिस्ट है सत्ताईस सौ एक से लेके पंद्रह सौ के बीच की लिस्ट हमारी प्रिंट हो जाएगी। ये वो नंबर है जो सात से भी डिवाइड होंगे और हमारे फाइव से भी डिवाइड होंगे। आप नहीं मानते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि पंद्रह सौ पाँच है, इसको हम डिवाइड करते हैं सेवन से, देखिए जीरो आ जाएगा, यानी कि दो सौ पंद्रह कंप्लीटेड डिवाइड हो गया, ठीक है। उसी प्रकार से पंद्रह सौ पाँच को डिवाइड करेंगे फाइव से, देखिए जीरो आ जाएगा तीन सौ एक, ठीक है। दशमलव वैल्यू नहीं आनी चाहिए, जीरो आनी चाहिए कम्प्लीटली। तो ये आपका वो है रेंज जो आपको प्रिंट कराने थे।
नेक्स्ट देखिए पूछा गया है find the sum of the two list, कोई दो लिस्ट को आपका जो है इसमें सम आपको करना था इसमें। तो ये तो मैंने आपको शायद कराया भी था प्रोग्राम, इसको कॉपी कर लेते हैं और इसको रन कर लेते हैं। दो लिस्ट आपको दे देनी थी, उनका जो है हमारा जो ऐड होके आ जाएगा। जैसे दो लिस्ट हमने दी तो पाँच तीन आठ, छः तीन नौ, सात सात चौदह और नौ आठ सत्रह, ये आपका प्रिंट हो जाएगा। तो एक लिस्ट ये क्रिएट हो गई। उसके बाद प्रिंट किया, लिस्ट वन में स्ट्रिंग स्टोर करी, यहाँ पे सेकंड स्टोर करी, रिजल्ट में हमारे पास अभी वैल्यू आएगी क्योंकि फॉर I in range, और उसकी जो लेंथ होगी उसको वो देखेगा पहले और उसको ऐड कर देगा। फिर क्या करेगा, result string one list one list two को ऐड करके सम में आपका जो रिजल्ट है वो स्टोर कर देगा। स्ट्रिंग में आपका जो भी रिजल्ट में जो हमारी स्ट्रिंग है उसको स्टोर कर देगा। तो ये हमारे पास आ जाएगी कंडीशन, इजी है, ये भी मैंने आपको बताया था, शायद ये वाला प्रोग्राम यहाँ पे अवेलेबल होगा, शायद पाइथन की दूसरी या तीसरी चौथी कोई क्लास है उसमें ये बताया है। तो चलिए स्टूडेंट अब चलते हैं आपके जो प्रैक्टिकल के क्वेश्चन पूछे गए हैं एम फोर आर फाइव का, ठीक है, एम फोर आर फाइव के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको डिस्कस करते हैं। तो इसमें देखिए क्वेश्चन पूछा गया है to interface L E D buzzer with Arduino and write a program और टर्न करना है एलईडी को एवरी टू सेकंड के बाद, यानी कि एक सेकंड वाला कल पूछा गया था, आज देखिए दो सेकंड का पूछ लिया गया है। इसी प्रकार से पाँच सेकंड का भी पूछा जा सकता है। तो दो सेकंड में हमको इसको जो है जलाना है तो सेम वही प्रोग्राम बनेगा, ठीक है। हाँ, अब इसमें जो है बच्चों की डाउट मिल रही थी कि सर क्या ये जो आर्डिनो का आपका कंपाइलर है या सिमुलेटर है क्या वहाँ पे आपको मिलेगा? जी नहीं, ठीक है, आपको सिर्फ और सिर्फ कोड जो है वहाँ पे लिखना है, ठीक है। एच टी एम एल हो गया या आपका पाइथन हो गया या फिर आपका आई ओ टी हो गया। नैलेट आपको सिर्फ और सिर्फ कोड दे रहा है, आपको सिर्फ वहाँ पे कोड लिखना है, कोड को सेव करना है, कंपाइल करके रन करके आउटपुट देखना है बस, और उसको वहाँ पे सबमिट कर देना है, बस इतना आपको करना है, ठीक है। आपको वहाँ पे डिवाइस वगैरह कुछ नहीं मिलेगी, ना ही आपको वहाँ पे ऑनलाइन सिमुलेटर मिलेगा, आपको ये सब कोई डिज़ाइन नहीं करना है, सिर्फ आपको कोड लिखना है, ठीक है। तो इसका कोड इस प्रकार से बन जाएगा। देखिए void setup, pin mode, LED button built in output में, फिर हमने लिखा void loop, digital write LED. और देखिए इसको लिखने के बहुत तरीके हो सकते हैं, तो हो सकता है कि आपको कहीं और चैनल पे या कहीं वेबसाइट पे आपको किसी और तरीके से लिखा गया हो, तो उसमें कोई इशू नहीं है, प्रोग्राम आपको रन करेगा। छोटा से छोटा हम आपको कोशिश करते हैं बताने की, जिससे कि चार पांच लाइन में आपका जो रन भी करे और प्लस आप उसको जो है तैयार भी कर सकें, ठीक है। और ये आप डायरेक्टली भी बना सकते हैं, बिना ब्रेड बोर्ड के भी बना सकते हैं। इसमें देखिए ब्रेड बोर्ड का यूज़ किया गया है, तो बिना ब्रेड बोर्ड के भी आप ग्राउंड पे जोड़ के इसको और पिन नंबर <clears throat> पिन नंबर यहाँ से जीरो से लेकर थर्टीन पे किसी पे भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसका देखिए सिर्फ आपको डिले कर देना है टू थाउजेंड पे, टू थाउजेंड पे डिले कर देंगे तो ये आपका दो सेकंड बाद जलने लगेगी, बाकी पूरा सेम प्रोग्राम बनेगा कल जैसे।
तो नोट कर लीजिए इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया है fading LED with LDR sensor, जो कि लाइट डिपेंडेंट सेंसर होता है आर्डिनो यूनो में, इसका आपको यूज़ करना है। तो देखिए किस प्रकार से बनेगा, इसका मैंने डायग्राम इसमें ऐड कर दिया है। तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं इससे कि आपको क्लियर दिखाई दे थोड़ा। तो देखिए ये है आपका रजिस्टर लगा हुआ है, ये एलईडी है, ठीक है, और ये हमारा एल डी आर सेंसर है और ये दस टेन किलो ओम की एक रजिस्टर लगी हुई है। और देखिए कैसे इसको कनेक्ट किया गया, तो ये देखिए ए जीरो पे एनालॉग पे इनपुट पे कनेक्ट किया गया, ये हमारा नाइन नंबर पिन पे कनेक्ट है, ठीक है, और ये हमारा पाँच वोल्ट से कनेक्ट है। तो देखिए इसी के अनुसार इसकी कोडिंग होगी। अब हमने देखिए कैसे इसको कनेक्ट किया, हमारा जो सेंसर है ए जीरो पे कनेक्ट है और आउटपुट लिया हमने नौ नंबर पे, ठीक है। वाइड सेटअप पे आ गया pin mode output, void loop integer reading analog sensor को रीड करेगा और इंटीजर ब्राइट जो करेगा रीडिंग चार नंबर पे जो हमने इसमें कनेक्ट किया है। और यहाँ पे जो है डिले हमने किया है पाँच सौ, ठीक है। तो ये पाँच सेकेंड बाद बेसिकली आपका जो है ये जैसे आप इसके पास लेके जाएंगे, ये जो आपका सेंसर लगा हुआ है, फिर आपकी जो लाइट है वो जलेगी, ठीक है। और एनालॉग राइट आउटपुट आपका करेगा ब्राइट। तो इस प्रकार से इसका कुछ कोड जो है लिखा जाएगा। अब इसमें ये आपको दर्शाना ज़रूरी है कि आपने जो एल डी आर सेंसर है उसको किस पिन पे लगाया है, तो ये इंपॉर्टेंट है। अब इसमें हमने जैसे कि जीरो नंबर पोर्ट पर लगाया तो आप जीरो वन टू कुछ भी दे सकते हैं, इसमें जीरो जीरो से लेके फाइव तक कोई सा भी नंबर दे सकते हैं। और इसी प्रकार से जो आउटपुट आप ले रहे हैं यहाँ पे देखिए हमने नाइन नंबर पे कनेक्ट किया तो इसको किसी पे भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यही है सिंपल सा इसका जो कोड बनेगा, इसको नोट कर लीजिए। लास्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया है Arduino with IR sensor project with LED, यानी कि आईआर सेंसर के साथ आपको जो है एलईडी को जलाना है। तो देखिए कुछ इस प्रकार से ये होता है आपका आईआर सेंसर, ठीक है। और बाकी इसको हमने देखिए ग्राउंड से ही जोड़ा हुआ है, एक इसका पार्ट, एक इसका जो है प्लस पॉइंट और एक इसका देखिए नेगेटिव पॉइंट ग्राउंड से इसका जोड़ा है और एक थर्टी नंबर पोर्ट से इसको जोड़ा है, ठीक है। और जो आपका आईआर सेंसर है उसको देखिए कहाँ से जोड़ा गया है आपका, एक पाँच वोल्ट से एक ग्राउंड से इसको जोड़ा गया है। और इसका जो डी जीरो सॉकेट है वो हमारा डिजिटल पिन के नंबर टू से ऐड किया गया है। तो यही इसमें जो प्रोग्रामिंग हमको इसमें कर देनी है। तो इसमें कोई इशू नहीं है। प्रोग्राम अगर आपको डायग्राम वहाँ नहीं मिलता है तो अपने मन से आपको जैसे कि सेंसर पिन को हमने दो नंबर पे जोड़ दिया, आउटपुट पिन को हमने थर्टीन नंबर पे जोड़ दिया, ठीक है। Void setup pin mode output, उसके बाद पिन मोड सेंसर इनपुट कराएंगे। सीरियल इसका जो बिगिन होता है वो छियानवे सौ से बिगिन होता है, वही सेम वैल्यू है। और void loop integer value digital light sensor pin में serial dot print sensor value और serial dot print सेंसर वैल्यू और डिले कितना कर दिया वन थाउजेंड। इफ़ अगर जो सेंसर हमारा लो होगा और फिर डिजिटल में डिजिटल लाइट आउटपुट हमारा हाई होगा, ठीक है, एक बार लो होगा एक बार हाई होगा वन थाउजेंड पे, एल से फिर हमारा लो हो जाएगा, ठीक है। जब हम उसके पास जाएंगे एक सेकेंड बाद वो आपका लो हाई होगा और उसके बाद यद्यपि नहीं तो वो आपका लो हो जाएगा, ठीक है। तो यही एक बार हाई एक बार लो होगा। तो यही है, इतने ही क्वेश्चंस आपके जो है पूछे गए थे। तो जैसे हम इसके पास लेके जाएंगे एल डी आर सेंसर के पास, आपका जो भी है I R sensor, तो ये आपका जो है एक सेकंड के बाद जलेगा बुझेगा। तो ये है इसका कोड, इसको नोट कर लीजिए, सिंपल सा जो क्वेश्चन है वो पूछा गया। तो यही है M one M two M three के जो क्वेश्चन आज आपके पूछे गए हैं। क्या आशा करते हैं आपको सभी सोल्यूशन मिल गए होंगे। इसके अलावा अगर आपके सेंटर पे कोई नया क्वेश्चन हो तो प्लीज़ आप इस नंबर पे व्हाट्सअप करें, उसका भी सोल्यूशन जो है करवा दिया जाएगा। और वाइवा में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वो सब इसी में से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इन वीडियोस को देख लीजिएगा, आपको उसके सोल्यूशन मिल जाएंगे, ठीक है। तो thank you for watching.